हेलो डियर फ्रेंड्स, मेरा नाम है प्रकाश भास्कर निकम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है CBN Academy. दोस्तों, इस चैनल पर हम लोग बात करते हैं इंग्लिश और इतिहास की ऑनलाइन टीचिंग की। तो आप इस चैनल पर अगर नए हैं तो हमें सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आपको आगे वाली सभी वीडियोस मिलती रहे। नोटिफिकेशन भी दबा दीजिए। आज हम लोग बात करेंगे बारहवीं के इंग्लिश के लेसन की। एक्चुअली नॉवेल की चौथा पार्ट जो है, बारहवीं का जो इंग्लिश का जो पुस्तक है वो चार हिस्सों में बटा है, आप सबको पता है। उसमें से एक चौथा जो पार्ट है वो है नॉवेल। उसमें हमने पिछले पार्ट में देखा था कि किस तरीके से नॉवेल की हिस्ट्री है या फिर एलिमेंट्स है या फिर टाइप्स है, उसके बारे में बात की। अभी उसके बाद में हमने बात की कि वो पहला जो नॉवेल है उसमें दूसरे 4.2 जो है वो एक नॉवेल है टू Sir With Love. इस नॉवेल को हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं। इससे पहले हमने इस नॉवेल की समरी देखी है, हमने इस नॉवेल के समरी के साथ बाकी सारी चीज़ें, मतलब समरी देखी हमने, उसके बाद सिनॉप्सिस देखा है, उसके बाद थीम देखी है, ये सारी चीज़ें हमने अब तक देखी है। हम लोग इसके आगे बढ़ने वाले हैं। आज आज हम लोग बात करने वाले हैं। Mobile is always giving me trouble, एक सेकंड के लिए रुक जाओ। तो हमने यहाँ तक समरी देखी थी। समरी के बाद जब हम लोग आगे बढ़े तो समरी के बाद हमने सिनॉप्सिस देखा था। सिनॉप्सिस के बाद हम लोग आगे बढ़ रहे हैं अभी। इसमें हमने आज हम लोग देखने वाले हैं कि किस तरीके से चैप्टर है। आपको ये नॉवेल देने का कारण सिर्फ इतना है कि आपको ये समझ में आए कि नॉवेल किस तरीके से होते हैं। तो ये समझने के लिए ये नॉवेल है आपको। तो हम लोग आज ये देख रहे हैं। तो हम लोग इस टॉपिक को शुरू करें इससे पहले आपको ये याद दिला दूं कि हमारे blog CBN academy dot in पर इसकी और बाकी सारे लेसन्स की नोट्स आपको मिल जाएगी। आप वहाँ पर जाकर नोट्स देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, जिससे आपको ये सारी चीज़ें आराम से देखने को मिल सकती है। ठीक है, तो उससे क्या होगा कि आपको ऑनलाइन टेस्ट भी, वहाँ पर टेस्ट भी समझ में आएगी। हर एक वीडियो में हर एक चीज़ एक्सप्लेन नहीं हो सकती, तो वहाँ पर एक्सप्लेनेशन अच्छे से होगा, तो वो सारी चीज़ें होंगी। वहाँ पर ये वीडियो भी होगा, आपको वीडियो देखना है तो वहाँ से भी देख सकते हैं। मराठी में भी ये वीडियो बनता है, वो भी आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज हम लोग तीसरे पार्ट में है। पहले दो पार्ट हमने देखे हैं। जो पहला पार्ट था आपको बताया मैंने कि जो पहला पार्ट है आपका, उस पार्ट में हमने बात की थी समरी की। दूसरे पार्ट में हमने बात की थी सिनॉप्सिस और थीम की। तीसरा पार्ट है, तीसरे पार्ट में हम लोग क्या बात करेंगे आपको सोच रहे हैं। तो देखिए ये जो नॉवेल है, this novel is basically about Ian Braithwaite and his experience about life. So how he struggled for a job and when he got the job, what things happened with him, all the things are there. Now the next thing are going to come here, and the next thing is quite di- uh, different than this. Uh, 17 chapter we are going to start today, and in that 17 chapter we need to understand this is a time of uh, a kind of parents meeting, student uh, teacher parents meeting like that, like that. Here we have the students actually, and students are explaining about their experience of the teaching. तो ये जो नॉवेल है वो है इयन ब्रैथवेट जो है उनके जीवन के बारे में, उन्होंने किस तरह के लिए जॉब के लिए स्ट्रगल किया, एक ब्लैक इंसान होने की वजह से उनको कितना तकलीफ हुआ, ये सारी चीज़ें इसमें दी गई है। उसके अलावा आगे बढ़ने के बाद वो एक ग्रीन्सलैंड नाम के स्कूल में अटैच हो गए, वहाँ पर टीचर के तौर पर काम करने लगे। टीचर पर काम करते समय उस वक्त उनको क्या-क्या तकलीफें हुई, क्या-क्या चीज़ें उन्होंने की, उसके बारे में बात की। तो आज हम लोग उसका 17 नंबर का चैप्टर देखने वाले हैं। इस 17 नंबर चैप्टर में अभी यहाँ पर एक मीटिंग चल रही है और ये मीटिंग पूरी तरीके से स्टूडेंट ने अरेंज की है और स्टूडेंट अपने एक्सपीरियंस बता रहे हैं किस तरीके से उनको कॉलेज लगा, स्कूल कॉलेज कैसे लगा, कैसे पढ़ाते हैं टीचर, कौन-कौन सी तकलीफ है, क्या कुछ है, वो सारी चीज़ें वो बच्चे बताने वाले हैं। तो हम लोग अभी वो देखने वाले कैसे आपसे रिलेटेड है, इसलिए वो चैप्टर आपको दिया हुआ है, बाकी के चैप्टर आपको दिए गए नहीं है। बाद में अगर लगे तो हम लोग पूरे चैप्टर पूरी कहानी एक बार फिर से समझेंगे, ठीक है। तो आज हम लोग 17 नंबर चैप्टर के बारे में बात करते हैं। The half yearly report of the student council was on November 15 and was one of the important days in the calendar of Greensland School. That means half yearly report is going to come and student council, like a teachers council, student council is there, and they are going to report on these things, and this is a really important day of the calendar for Greensland School. तो यहाँ पर है कि आधा साल गुजर गया है, अभी उसका रिपोर्टिंग करने वाले स्टूडेंट काउंसिल की तरफ से। स्टूडेंट काउंसिल मतलब स्टूडेंट्स ने अपने ओर से बनाई हुई एक समिति जिसमें स्टूडेंट ही रिव्यू करते हैं कि कैसे टीचर पढ़ा रहे हैं, सही पढ़ा रहे हैं, गलत पढ़ा रहे हैं, कितने लेक्चर हो रहे हैं, क्यों नहीं हो रहे, क्या कुछ है, ये सारी चीज़ें वहाँ पर होती है। तो इस तरीके से ये बहुत इंपॉर्टेंट दिन है जो नवंबर 15 को रखा गया है ग्रीन्सलैंड के लिए, बहुत ग्रीन्सलैंड के लिए बहुत ज़रूरी दिन है। I had heard quite a deal about these occasions and becomes an excited as the children as the day approached. That means, uh, as we know that Braithwaite is a new person over there and he is also excited like, uh, other students. That means students are excited just because this is, uh, something new for them. And most of the students are old, they know all these things. Like the new student, this teacher Braithwaite is also new for this school and this kind of thing, so he is also too much excited about it. तो क्या हुआ है कि यहाँ पर ब्रेथवेट खुद भी है, वो भी खुद बहुत एक्साइटेड है, उत्साही है इस चीज़ के लिए, क्योंकि उन्होंने अभी तक ऐसा कुछ देखा नहीं होगा शायद से कि अभी आज दिन में बताएंगे बच्चे कि कैसे उनको लगा, कैसा एक्सपीरियंस रहा, क्या कुछ चीज़ें उन्होंने की, क्या कुछ सीखा, क्या कुछ उनको गलत लगा, वो सारी चीज़ें आज करने वाले हैं। और जैसे नए स्टूडेंट जैसे एक्साइटेड है, वैसे नए टीचर के तौर पर, मतलब कभी देखा नहीं ये सारी चीज़ें, इसलिए ब्रेथवेट भी खुद भी एक्साइटेड है इस चीज़ के बारे में, ठीक है। It was entirely their day, arranged, present and controlled by them. That means it is entirely the day of the students and it was arranged then present and controlled by the students only. मतलब यहाँ पर जो पूरा दिन गुजरने वाला है वो पूरा का पूरा दिन बच्चों ने, मतलब स्टूडेंट्स ने अपने ओर से अरेंज किया है। उसमें अरेंजमेंट हो, प्रेजेंटेशन हो या कंट्रोल हो, वो सारी की सारी चीज़ें स्टूडेंट ही करेंगे, कोई भी उसमें बीच में बोलेगा नहीं, ठीक है। उसमें और एक है, I observe the activities of my class as they prepared for it, nothing with pride the business like way in which tasks were allocated and fitted into the near program. That means this is a really good program as he said. तो उनके लिए ये बहुत ज़रूरी, बहुत अच्छा ये है और उनके लिए बहुत अच्छा लग रहा है ये इस एक्टिविटी को देखने के बाद। There were whisper conference with members of other classes in the arrangement of it. That means there is actually speaking about the other classes, uh, things also. तो यहाँ पर सब अपने अपने बारे में बात कर रहे हैं, अपने अपने क्लासेस के बारे में, अरेंजमेंट के बारे में भी बात कर रहे हैं, दूसरे क्लासेस के भी। विस्पर मतलब धीरे धीरे से बोलना। On that day there was no assembly. The children arrived smartly dressed and polished, and Miss Joseph and Damon, who seems to be the important officials for the occasion, move about among their colleagues, ensuring that each one was ready to play his her part. Now here is the thing, that means on this day there is no assembly. Assembly, that means we have in the morning assembled together and we have, uh, prayers and so on. That was not happened here. So that day was not there. All the students are get ready and came to the side. On this student Joseph and Denim is really important just because of they have a role today. So they are, uh, looking important in it, and they are come with their colleagues and they are looking like that means everyone should take his part and be ready for his and her part to deliver. तो यहाँ पर जो है बच्चों का उस दिन असेंबली नहीं हुआ है। असेंबली मतलब आप लोग सवेरे इकट्ठा होते हैं, राष्ट्रीय गीत होता है, प्रार्थना होती है, सारी चीज़ें नहीं हुई है। डायरेक्टली आकर बच्चे क्लास में आ गए और उसमें जो, अ, डेमन है या फिर जोसेफ है, ये इंपॉर्टेंट है, इनका आज कुछ काम है, इस वजह से इनको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो अपने कलीग्स के साथ आ गए हैं और, अ, श्योर हो रहे हैं कि सारे लोग तैयार हैं इस चीज़ के लिए, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं।
A bell was rung at 10 a.m. and everyone trooped into the audition, uh, auditorium to sit together in classes. Now here is the thing, that means the bell rang and at the 10 and all the students go to auditorium room to sit in their seats as per the classes. तो यहाँ पर सब बच्चे 10 बजे के बाद बेल हो गई है और बेल होने के बाद सब जाकर वहाँ पर बैठ गए अपने अपनी जगह पर। अभी जगह पर बैठने के बाद वो अपने अपने क्लासेस के हिसाब से बैठे। आज कुछ अलग दिन है। देखिए आप भी जैसे आ, कभी हमारे यहाँ गैदरिंग होती है या फिर दूसरे प्रोग्राम होते हैं, आप कैसे इंटरेस्टिंगली होते हैं, तो ये इंटरेस्टिंग प्रोग्राम है सबके लिए, तो सब लोग आराम से आकर वहाँ पर बैठ गए। Miss Joseph and Damon, the two most senior students, sat on the stage, one on each side of the Miss Florida, who as soon as everyone was seated and silent stood and addressed the school. Now is that, that means, uh, Joseph and Damon was the old student of that school. They are senior, so that they got the chance to be there and sit on that particular seat. So they are happy with that. And Miss Florida was going to present, who started the things, was start when the students are seated or arranged properly, and then they started the thing. मतलब डेमन और जोसेफ जो है वो सबसे ओल्ड स्टूडेंट होने की वजह से वो सबसे पहले मतलब ऊपर जाकर स्टेज पर बैठे हैं, उनको जो मान मिला है आज। और, अ, मिसेस फ्लो, अ, मिस फ्लोरिडा जो है, सॉरी मिस्टर फ्लोरिडा जो है वो, अ, आगे आकर उन्होंने अपना काम अभी शुरू किया है। ठीक है, तो यहाँ पर एक बात समझ लीजिए कि जैसे हमारे यहाँ, अ, शिक्षक दिन होता है, उस दिन आप सब लोग टीचर बन के आते हैं, उसी तरीके से यहाँ पर भी है, लेकिन थोड़ा अलग है। ठीक है, तो देखिए आगे क्या है। He spoke at length reiterating the aim and policy of the school and of the important contribution each child could make to the furtherance of those aims. He gave praise wherever it was indicated, but insisted that there was yet a great deal to be done by themselves towards a general improvement in the conduct, cleanliness and the pursuit of knowledge. Now here's the thing, that means Mr. Florian is, uh, Prime Minister, uh, sorry, uh, headmaster of that school. So he started the things of, he just, uh, have a lengthy speech on it, and he giving, uh, delivering a lecture, lots of things he talk about, and he asked the students about their duty, they have to do various things, he talk about that, and then he tell them about the cleanliness and, uh, pursuit of knowledge, all these things he told the students. तो यहाँ पर जो मिस्टर फ्लोरियन है उन्होंने बताया है कि वो हेडमास्टर है, तो उनको बता रहे हैं कि किस तरीके से बच्चों का रोल है, अपने स्कूल की पॉलिसी क्या है, स्कूल क्या सोचती है, स्कूल क्या, स्कूल के लिए क्या नियम है, रूल वगैरह बताते हैं। थोड़ा लेंदी होने होता है उनका, लेकिन उन्होंने बताया। उसके बाद वो बताते हैं हमारे ध्येय क्या है, फिर बच्चों की जिम्मेदारी क्या है स्कूल के प्रति, उसके बाद हमारे यहाँ स्वच्छता कैसे रखनी चाहिए, नॉलेज कैसा गेन करना चाहिए, ये सारी चीज़ें वो अपने भाषण में बता रहे हैं, जैसे एक हेडमास्टर हमेशा बताते हैं। As As I listened, I realized that this man was in no way remote from his school. His remarks all showed that he identified himself with it and everyone in it. He then wished them success with the council meeting and left the stage to tremendous applause. That means now with the view of it, at that time Mr. Braithwaite think that this man is always with the school. He having all the time the mind in his mind, all the things always there in his mind about the school. And now he uh, just congratulate to the student and give them success and said that uh, okay you will go carry on, and he just leave the stage and there is a great applause for it. तो अभी उन्होंने बच्चों को कहा है कि उनको ब्रेथवेट को लगा कि ये आदमी स्कूल से अलग सोचता ही नहीं, हमेशा उसके दिमाग में शायद स्कूल ही चलती रहते हैं ऐसा लगता है उनको। तो हमेशा जो हेडमास्टर होते हैं वो अपने स्कूल के बड़े प्रति, जो जैसे घर में एक बड़ा व्यक्ति होता है जो पूरी घर को संभालता है, उसके दिमाग में हमेशा घर में कैसे अच्छी चीज़ें हो ऐसा सोचता रहता है, वैसे ही हेडमास्टर का भी काम होता है, वो भी सभी जगह पर अपना ध्यान पूरी तरीके से रखते हैं। तो यहाँ पर वो उनको विश करते हैं उनके सक्सेस के लिए और उस मीटिंग के लिए, और उस स्टेज से बाजू हो जाते हैं। तो वहाँ पर सारे बच्चे जो है उनको तालियाँ बजा कर अप्लॉज करते हैं, उनका स्वागत करते हैं। और फिर आगे क्या होता है देखते हैं। Things now move quickly into gear. First Miss Joseph stood up and gave a short explanation of the council purpose and its activities. Now here is the thing, that means the day started on the side and then Miss Joseph come forward and talk about what is going to be happen today, what is our plan about today. तो यहाँ पर उसके बाद क्विकली सारी चीज़ें हुई। सबसे पहले मिस जोसेफ जो वहाँ की स्टूडेंट है वो आगे आई और उन्होंने कहा कि आज उन्होंने बताया कि आज हम लोग क्या करने वाले, किस तरीके से हम लोग हमारा आज का काम है, आज दिन भर हम लोग क्या-क्या चीज़ें करने वाले, कौन-कौन से एक्टिविटीज़ करने वाले, उसके बारे में उन्होंने जानकारी दी। उसके बाद क्या हुआ देखा, each class would report through its representative on the studies pursued during the half year which began after Easter, a representative having been chosen for each subject. Now here is the thing that we have to understand that mm, every class is going to be uh, have a representative, and that representative is going to represent about all subjects, and they are going to talk about all subjects, how they teach and what things are going on in their classes. तो यहाँ पर हर एक क्लास को मौका मिलने वाला है रिप्रेजेंट करने का, और उनका अपना अपना एक रिप्रेजेंटेटिव है, हर सब्जेक्ट के लिए रिप्रेजेंटेटिव है। वो आकर बात करेंगे कि किस तरीके से काम चल रहा है, किस तरीके से उनको सारी चीज़ें करनी है, और उनको क्या लगता है क्लासेस लेक्चर बराबर हो रहे हैं नहीं हो रहे, उनके बारे में वो बात करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या है फिर।
When all the classes had completed their report, a panel of teachers would be invited to occupy the stage and answer question from the body of the hall on matters arising out of the various reports. That means, uh, maybe some reports are good, some bad, some questions arouse from it. For that a panel are made by them, and this panel is going to think about it and they are going to answer the questions of the students question. तो यहाँ पर एक पैनल गठित किया गया है, जो पैनल आपको बताएगा आपकी गलती, मतलब टीचर के इसके बारे में कई सारे सवाल उठने वाले हैं। इन सवालों के जवाब देने के लिए एक पैनल है टीचर्स का, वो पैनल सामने आएगा और वो पैनल आपको बताएगा कि मतलब आपके क्वेश्चन के आंसर बताएगा। तो उसके लिए भी एक पैनल उन्होंने रखा है, ठीक है। The selected of the panel as with everything else was entirely at the description of the children and no member of the staff knew either how many of which teachers would be invited to sit. Now there is a thing, that means this panel is made by maybe students or teacher, I don't know, so there is no clarification about it, but no one, no teacher is actually know how many teachers are going to sit there and observe that things or answer that questions, no one knows. तो यहाँ पर एक पैनल गठित किया गया है, उस पैनल में कितने लोग होने वाले हैं, कौन-कौन से टीचर्स वहाँ पर बैठने वाले हैं, इसके बारे में किसी भी टीचर्स को पता नहीं है, शायद बच्चों को पता होगा, ठीक है। The reports began with the lowest of the youngest class first. These were mainly 12-year-olds who had joined the school the previous summer. Most of them were shy and rather frightened at standing up before the entire school, but nevertheless they managed it credibility. Sorry, creditably. They had been newly introduced to the difficulties of seeking information for themselves, so their report was understandably rather short. Now here is the thing, that means, uh, the started with the first class. The first class is 12 year students who just joined the class last summer. 6 months ago they joined the school, and so they are little bit shy, they are frightened to speak in front of the, uh, other students or classes, but still they have a short report and they give this report in a different way. They have their own problems and they just share their problem with the other classes. तो यहाँ पर सबसे पहले चांस, सबसे छोटे से चांस दिया गया। तो सबसे छोटा क्लास जो है उनके पास जो बच्चे वो 12 साल के तकरीबन, मतलब छठी सातवीं के बच्चे जो होते हैं, तो वो जो है वो समर में उनको ज्वाइन किए, समर सेशन में उनको ज्वाइन किए है। तो वो जो है वहाँ से बच्चे थोड़े से डरते हैं बात करने के लिए और इन इतने सारे लोगों के सामने बात करने से डर रहे हैं, तो वहाँ से शुरुआत होती है धीरे धीरे एक एक करके एक एक बात कर रहा है और वो थोड़ा अपना रिपोर्ट जो शॉर्टली दे रहे हैं लेकिन अलग से दे रहे हैं। मतलब समझिए कि रिपोर्ट छोटे बच्चे होने की वजह से जल्दी जल्दी अपना रिपोर्ट सबमिट कर रहे हैं। ठीक है, आगे बढ़ते। Class after class and represented and it was obvious that with each succeeded term there was a marked development in their abilities of express themselves. That means with the help of this they can express themselves. That was the most important thing. तो इसकी वजह से क्या हो रहा है कि धीरे धीरे बच्चे अपने और से धीरे धीरे बात कर रहे हैं और उनकी जो एबिलिटी है अपने आप को एक्सप्रेस करने की, अपनी बात रखने की, वो धीरे धीरे बढ़ रही है। ठीक है, much of the work was rather elementary but to them it loomed large because they understand it and something of its relationship with uh, to themselves. That means it might be look like large but still it is good for them. They have uh, some relation with it so that they, it is good for them. तो यहाँ पर ये थोड़ा सा लंबा हो रहा है लेकिन फिर भी ये सारी चीज़ें उनके लिए अच्छी है, तो इसलिए सारे लोग इंटरेस्टिंगली सुन रहे हैं। Throughout all the reports the emphasis was on what they understood rather than what they were expected to learn. That means the most important thing in this all chat, they have two different things there. First, what they understand, what they think. So what they expected actually. So what they understand is more important than what they expected. Actually, we should go for the expectation things, just because what students expected that is more important. Okay, तो यहाँ पर दो चीज़ें दी गई है पूरे इसमें कि आप क्या सोचते हैं, मतलब आपको क्या समझ में आया है और आपको क्या चाहिए, उस तरीके से दोनों चीज़ें हैं। तो कई कई बच्चे एडमिशन ले लेते हैं, उनकी एम्बिशन कुछ अलग होती है, उनकी राय कुछ अलग होती है, लेकिन पढ़ाई कुछ अलग से तरीके से आते हैं, तो वो भी राय उनकी समझ में लेनी चाहिए। When the turn of my class came I sat up anxiously. That anxiously मतलब उत्साही तरीके से। तो उनके क्लास की जब बारी आ गई तो वो बहुत उत्साही हो गए, अभी बताएंगे क्या, अपन सीरियसली बैठ गए और सोच रहे क्या बताएंगे बच्चे अभी, ठीक है। From the list he held in his hand, Damon called out the names of the representative together with the subject on which they would report. Now Damon have a list of the students actually who are going to represent for the subject and they are going to speak about particular subject. So all together they come on the stage and going one by one. तो यहाँ पर डेमन ने सबको एक साथ बुला लिया है। अभी हमारे जो ब्रेथवेट है उनके बच्चों की बारी आ गई है, तो वो जैसे ही ऊपर आए तो डेमन ने एक एक करके सबके जो जो बच्चे हैं आज बात करने वाले वो सारे बच्चों के एक साथ उन्होंने ऊपर बुला लिया। फिर क्या होता है देखिए।
तो यहाँ पर कौन कौन से बच्चों ने क्या क्या किया है वो दिया है। देखो पॉटर जो है वो अरिथमेटिक देखने वाला है, सफेनोनो nature study, Miss Pegg and Jackson geography देखने वाले, Miss Dare and Ferman physiology देखने वाले, मिस डोड हिस्ट्री देखने वाले, डेमन जो है वो पीटी और गेम्स के बारे में बात कर रहे हैं, और मिस जोसेफ जो है वो डोमेस्टिक साइंस के बारे में बात कर रहे हैं। ये मतलब ये स्टूडेंट के नेम है और ये उनके सब्जेक्ट्स जो वो पास करने वाले हैं इस इसमें, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। I felt terrible pleased and proud to see the confident courtesy with which Damon used them term Miss in the addressing each of the senior girls. I felt sure that this would in itself be something for the younger ones aim at the sort of baggage of young adulthood. That means uh, he is actually uh, happy to see that his students are going really well. Dom, uh, Damon is really using Miss word for his student really well, and that was actually a lesson for the uh, younger student. They will understand this and they will also going with the same thing afterwards. तो यहाँ पर उनको बहुत अच्छा लग रहा है, खुशी मिल रही है उस चीज़ से और वो आगे बढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं उस चीज़ को कि क्या चल रहा है, कैसे उनको पसंद आ रहा है सारी चीज़ें। और वो है कि ये एडल्टहुड के लिए उनके लिए अच्छा है, मतलब आगे बढ़कर उनके लिए भी यही सीखना है कि कैसे किस तरीके से जो डायमंड है वो कैसे बड़े लड़कियों को मिस करके पुकार रही है, तो कैसे ये सारी चीज़ें चलती रहेंगी उसके बारे में उनको अच्छा लगता है। आगे देखिए क्या है। As their names were called, they walked up to the stage and took their seats with commendable gravity. Miss Joseph then gave a short address. She said that their lessons had a particular bias towards the brotherhood of mankind and that they had been learning through each subject how all mankind was uh, interdependent in spite of geographical location and different in colors, races and creeds. That means here is the thing, that means here the thing started, Miss Joseph started with the thing. She said that she is giving the short information about it. She said that every man is on himself, and she talk about every man is, even though he is come from with different religion, different color, different races, different creeds, still we are all mankind. तो शुरुआत में ही पहले जोसेफ ने जब आपसे बात की तो उन्होंने कहा शायद हम लोग अलग-अलग वंश के, शायद हम लोग अलग-अलग कलर के, शायद हम लोग अलग-अलग है, लेकिन फिर भी हम लोग सब इंसान है, ये हमें भूलना नहीं चाहिए। हमेशा ये दिमाग में होना चाहिए कि हम लोग सब के सब इंसान है। ये बात हम लोग जब दिमाग में रखेंगे सारी चीज़ें अपने आप वैसे ही अच्छी होती रहेंगी। Then she called on Potter. Potter went on to speak of the work they had done on the weights and measures.
Of the relation between the kilogram and the pound, the meter and the foot. That means weight is going to talk about the math, sorry, Porter is going to talk about the uh, math. So basically he talk about the weights, measurements, kilograms, pounds, meter, foot, all these things he is going to talk about. तो यहाँ पर पोर्टर सामने आया, पोर्टर ने मैथ्स के बारे में थोड़ा बताया, तो वेट के बारे में, मेजरमेंट्स के बारे में बात की उसने, कैसे किलोग्राम है, पाउंड क्या होता है, मीटर क्या होता है, फीट क्या होता है, फुट क्या होता है, ये सारी चीज़ें उसने बताई। He said that throughout the world one or other those two methods was either in use of understand and that it was a symbol of the greater understanding which was being accomplished between the people. That means there is two different things over there. One is one and other. That means uh, ours and others. That was the thing, and that was the things is going on, and this can be useful to understand the thing. So यहाँ पर उसका कहना है कि वहाँ पर दो कॉन्सेप्ट है कि अपना और दूसरे का, तो यहाँ पर ये सारी कॉन्सेप्ट समझने के लिए बहुत ज़रूरी है और लोगों को इससे भी ज़्यादा जानकारी मिलती है। तो आगे बढ़ते, Sapinho spoke of the study of the class had made pest, uh, especially black rot on wheat, bollworm, uh, cotton and uh, Colorado beets and potatoes. He showed how many countries had pooled their knowledge and results of research on the behavior, breeding habits of migration of this pest and were gradually reducing threat they represented to these important products. Now the thing that means again the Sapinho is there who is going to talk about the uh, rot and uh, black rot on the wheat. That means how the crops have the problems and how we can solve that, how other countries are talk about it and how they work on it. Migration is also another another thing, and that was the all the things they are talk about. तो यहाँ पर ये जो है तो ये कैसे कैसे पौधे जो सपने जो है हमारे यहाँ पर कैसे पौधे आते हैं, उनके ऊपर क्या क्या चीज़ें होती है, तो उसके बारे में बात कर रहा है, साइंस के बारे में बात हो रही है। तो अलग अलग कंट्रीज़ ने इसके ऊपर कैसे रिसर्च किया, कैसे चीज़ें की, उसके बारे में बात की गई है, और कैसे हम लोग ब्रीडिंग हैबिट जो है उसको मतलब नए तरीके से हम लोग और ज़्यादा उत्पन्न कैसे ले सकते हैं, इसके बारे में बात की गई है। इसके बाद आते हैं Miss Peck and Jackson divided the report on geography between them. Jackson spoke first on the distribution of the mineral uh, deposit and vegetable procedure over the earth surface, how a country rich in one was often deficient in their other.
And of the interchange and interdependence with the inevitably followed. That means two peoples are there come Miss Peg and Jackson, and they divided into two. So first of all, Jackson spoke about the earth and vegetables and all deposit in the earth, how it works on it. तो यहाँ पर दो लोग हैं और पेग, मिसेस पेग और जैक्सन, इन्होंने शुरुआत की है। तो जैक्सन से शुरुआत हुई, उन्होंने वो ज्योग्राफी पढ़ाने वाले ज्योग्राफी के दो पार्ट कर लिए। तो उन्होंने वेजिटेबल कैसे, वेजिटेबल इंपॉर्टेंट कैसे है और उसमें कैसे हर एक कंट्री रीच हो सकती है उसकी वजह से, मतलब वेजिटेबल है तो हमें खाने के लिए चीज़ें, तो वो सारी चीज़ें उन्होंने बताई, कैसे हम लोग एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेड है वो भी बताया। उसके बाद आते हैं मिस पेग की तरफ। Miss Pegg dealt with human relationship, stressing problem facing the post-war world for feeding, clothing and housing of population. Now here is the thing, Miss Pegg is deal with the different thing. She talk about the human relationship and what problem we are following after the world war. तो यहाँ पर मिस पेग जो है वो ह्यूमन काइंड, जो हमारे ह्यूमन बीइंग हो, जिन उनके जीवन के बारे में बात करें, कैसे कि हमने वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद कैसे लोगों को खाने पीने के भी प्रॉब्लम हो गई थी, कैसे चीज़ें चल रही थी। जैसे हमारे अभी कोरोना में प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम्स है, वैसे ही सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद भी कैसे कैसे चीज़ें हुई उसके बारे में उन्होंने बात की है। वॉर के बाद क्या होता है। She also made a reference to the thousands of refugees, stateless and unwanted, and to the efforts of program of UNICEF. Foreman, as uh, usual, had a trump card up his sleeve. That means here is the thing, that means how the thousands of peoples are homeless at that time. They are no how they don't have the any home and they have forcefully go everywhere. So UNICEF is how work on it, how they give their home to them. तो एक ऐसा भी टाइम था कि बहुत सारे लोग बेघर हो गए थे, उनको कोई भी देश अपना नहीं रहा था। तो ऐसे टाइम पर यूनिसेफ ने उनको कैसे मदद की, कैसे उनको अपना घर दिलाया। When call he made a signal to someone off stage and Welch and Allison appeared bearing a skeleton between them together with a sort of gallows. So उसने किसी को हाथ किया, उसमें दो लोग, मतलब there is he just signal to Welch and Allison, they come forward and they have a skeleton in their hand and they, they are just going to show that to students. तो जैसे ही मतलब उसने किसी को सिग्नल किया, सिग्नल के बाद वेल्च और एलिसन ऊपर आ गए, उनके हाथ में एक स्केलेटन है, स्केलेटन आपको पता है, ठीक है ना। तो when this arrangement had been set up there was a skeleton hanging from the hook screwed into the top of its skull.
Gently revolving at the end of the cord. So यहाँ पर उस skeleton, the skeleton they set और that and they have to start on it. तो स्केलेटन अच्छे से उसको लगाया गया है, वहाँ पर उसके ऊपर बात हो रही है। स्केलेटन आपको मतलब इंसानी जो कंकाल होता है उसको लेके आए वो, और वो स्केलेटन पर अभी बात करने वाले, ठीक है। तो इस तरीके से अभी आगे क्या बात करते हैं, किस तरीके से होती है। तो हमने ये छोटी सी मीटिंग देखी, क्या मीटिंग में क्या क्या चीज़ें हुई हमने वो देखी, समझने की कोशिश कर रहे थे हम लोग कि किस तरीके से ये मीटिंग हुई। यहाँ पर हम लोग टीचर्स मतलब जैसे टीचर्स डे पर सर बहुत सारी चीज़ें करते हैं, वैसे इन्होंने यहाँ पर कुछ बातें की है, एक प्रकार से टीचिंग की है। अभी आगे आने वाले पार्ट में कैसे कुछ बच्चे इसका रिपोर्ट भी करते हैं, मतलब कुछ बच्चे इसके खिलाफ बोलते हैं कि कुछ सब्जेक्ट ज़रूरी नहीं है, कुछ सब्जेक्ट का कुछ काम होता नहीं, ये सारी चीज़ें हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे पार्ट फोर में। आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आ गया होगा, लाइक कर दीजिए, शेयर तो आप शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ जिन्होंने अभी तक ये वीडियो देखा नहीं है, और सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने किया नहीं है। मिलेंगे अगले वीडियो में जिसमें हम लोग बात करेंगे किस तरीके के आगे की बातें होती है, ठीक है। धन्यवाद।